अधर्णिय सभापती जी कई वर्षों से किसानों की आत्मात्या समगर देश के लिए चिंता का विशे रहा है समय समय पर हर सरकार ने उनसे जो भी संबभ हुआ करती रही है कल की घटना के कारण पुरे देश में जो पीड़ा है उसकी अभिव्यक्ती सदन के भी सभी मान्य सदेश्चों ने की है मैं भी इस पीड़ा में सहभागी होता हूँ यह हम सब का समंकल पर है हम सब मिलकर के इस समस्या का समाधान कैसे ढूंडे समस्या बहुत पुरानी है समस्या बड़ी व्यापक है और उसे उस रूप में लेना पड़ेगा हूँ जो भी अच्छे सुजा होंगे उसको लेकर के चलने के लिए सरकार तयार है किसान की जिन्दगी से बड़ी कोई चीज नहीं होती है इनसान की जिन्दगी से बड़ी कोई चीज नहीं होती है और इसलिए रादनाजी ने सरकार के तरफ से जो जानकारी देनी थी आपको दी है लेकिन मैं इस सदन की पीड़ा के साथ अपने आपको जोड़ते हुए हम सब दल कोई भी हो देश बहुत बड़ा होता है समस्या पुरानी है गहरी है हम सब को सोचना होगा कि हम कहां गलत रहे वो कौन सी गलत रास्ते पर चल रहे वो कौन सी कमिया रही पहले क्या कमिया रही पिछले दस महिनों में क्या कमिया रही यह सब का दाइत्व है लेकिन किसानों की इस समस्या का समाधान का रास्ता हम को खोजना है और मैं इस विशे में खुले मन से जो भी सुझावा है आप जरूर आईए अपन को इनको रास्ता निकालने का प्रयास करेंगे किसान को असाय नहीं छोड़ सकते हैं हमने उसके साथ उसके दुख में सहवागी होना है उसके भविशे के लिए भी सहवागी होना है और उस संकल्प आज की चर्चा में से वो संकल्प उभर करके आए सामोहिक संकल्प उभर करके आए कि हम सब मिल करके अब हमारे किसानों को हम न मरने दे मैं इतनी प्रास्राइस सदन को करता हूँ